हेलो स्टुडेंट्स लास्ट टाइम हमने चेप्टर नमबर फोर टिक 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 कम्प्लीट कर लिया था और आज हम चेप्टर नमबर फाइव से स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नेम है गप्पू की एर की जरनी उसमें क्या बोला है जईखो गप्फू वो ब्रेव लिटल माउस गप्पू हो ब्रेव लिटल माउस था एक दीन बच्चे थे वो गेस के बलून के साथ खेल रहे थे तो क्या हुआ कि बलून है वो जो गर का रूफ था वहाँ पर जाकर टच हो गया गपु वोज थ्रिल्ड तो गपु है वो तो डर गया गपु ने क्या किया उसकी जो श्ट्रिंग थी उससे वो उपर चड़ गया तो वो जो फेन था वहाँ पर उसके बलेट्स थे उसने वो उपर से देखे देखो यहाँ पर हमें पिक्चर दिया गया है यहाँ पर एक फेन है यह गपु माउस है यह के जवाला बलून है फिर यहाँ पर क्या बोला है देखो oh there is so much dirt on these blades अरे यहाँ पर तो बहुत सारी dirt है right from below they look so clean पर नीचे से तो हमें बहुत क्लीन लग रहा है फेन then यहाँ पर हमें क्या बोला है draw how the fan looks from below below से हम देखेंगे नीचे से तो हमें fan कैसा दिखेगा यह आप लोग को draw करना है then गपु looked down फिर क्या किया गपु ने नीचे देखा he could see the bed, the chair, one table with looks on it and the other table with a bottle, a jug, fruits, etc इसी फिर उसने नीचे देखा तो उससे एक bed नजर आया फिर chairs थी वो उसे दिखा फिर एक table छोटा सा था वो दिखा cheese के उपर books थी, यहाँ पर books है, right? और दूसरा table भी दिखा कि जहाँ पर क्या क्या था bottle, jug था, फिर कई सारे fruits थे, वो उसे नजर आये देखो, यहाँ पर आमें बहुती picture दिया गया है right? बहुती beautiful picture है look for these things in the photo, यह वाले photo में आप लोग दिख सकते हैं that stupid chinky is looking for cheese और वो जो stupid chinky थी, वो cheese के उपर देख रही थी can't even see it is kept on top of the jug पर वो यह नहीं देख रही थी कि वो जग के उपर ही है can you think why guppu could see the cheese on the jug but chinky could not? आप लोग सोच सकते हो कि guppu को cheese दिख रहा था पर chinky को नहीं दिख रहा था क्योंकि guppu है वो top पर था right? क्योंकि वो gas वाले balloon के साथ उपर था और chinky थी वो तो floor पर चल रही थी तो chinky नीचे की side थी तो उससे cheese के से दिखेगा? when I ran around in my house it looked so big मैं जबी भी मेरे house में rain करता हूँ मतलब की दोडता हूँ चलता हूँ तो मुझे यहाँ से बहुत ही big दिखता है but from here it looks small पर यहाँ से तो कर है वो बहुत ही small दिखता है how is that? वो क्या है? just then a strong wind pushed the balloon out of the room फिर बहुत ही strong wind आया और balloon है वो room से बाहर चला गया the balloon flew up and Gappu started going up in the sky फिर क्या हुआ कि balloon है वो sky में उड़ा और Gappu भी उसके साथ sky में उड़ा as he looked down he could see his house फिर उसने नीचे देखा तो वो अपने house को देख सका as he went higher he could see things around his house जैसे जैसे वो उपर जाता गया तो उसे अपने house के आसपास जो भी चीज़े थी वो दिखाए दे रही थी the park, the gurudwara, the railway line, a sweet shop and suhasini's house with the big water tank on its roof और उसे क्या क्या दिखा जो पार्क था वो गurudwara, railway की line, sweet की shop थी वो फिर suhasini का house with big water tank मतलब गी जहाँ पर उसके house के उपर big water tank थी वो भी उसे दिखी who is that on the railway track, railway track पर क्या था, is it that fat cat Monty, क्या वहाँ पर fatty Monty था ha ha ha, from here it looks like a big white mouse, पर यहाँ से तो वो big mouse दिख रहा है this must be the gurudwara where amarjiit goes everyday, यहाँ पर gurudwara है की जहाँ पर amarjiit है वो हर रोस चाहता है, देखो यहाँ पर gurudwara दिख रहा है, that देखो यहाँ पर हमें पूरा picture दिया गया है की जो गपु माउं से वो sky में से कैसे दिख रहा था यहाँ पर railway की line है, यहाँ पर houses है, यहाँ पर जो water tank है, that यहाँ पर railway track है, और यहाँ पर gurudwara है, फिर यहाँ पर कई सारे trees है फिर यहाँ पर क्या है देखो, I did not know, there is a sweet shop here, yummy, मुझे पता ही नहीं था कि sweet shop है, वो यहाँ पर है, yummy Then, imagine how your classroom looks from above, फिर आप लोगों को अपने classroom को imagine करना है की उपर से देखे, तो वो हमें कैसे दिखता है Try to draw it and mark the benches, blackboard, doors, windows, etc, उसे आपको draw करने की try करनी है, और उसमें जो benches, blackboard, doors, windows जो होते हैं, उसे mark करना है Then, the balloon went up, up and up, फिर बलोन तो उपर चलता गया, उपर चलता गया, और उपर ही चलता गया Gappu kept wondering how big the world is, तो गappu ने वहाँ पर देखा की बहुत ही big है वो world है Now he could see loads of houses, streets, roads and buses, तो वो क्या-क्या देख सका? बहुत सारे houses, streets देखी उसने बहुत सारी roads and बहुत सारी buses भी देखी देखो यहाँ पर क्या बोल रहा है Gappu Mouse? Wow, is that a train? Looking like a long box from here क्या यहाँ पर यह train है? यहाँ से तो यह एक long box की तरह ही दिख रही है These cars and buses look so small from here और यहाँ पर चो cars and buses है हो तो बहुत ही छोटी दिख रही है यहाँ से Just like toys, toys के जैसे दिख रही है And people look like ants और जो people है वो तो ants की तरह दिख रही है देखो यहाँ पर जो उपर से Gappu Mouse देख रहा था उसका picture दिया गया है, right? फिर आगे Gappu की स्टोरी में क्या होता है? चलो देखते है Suddenly there was a loud sound फिर suddenly बहुत बड़ा से sound हुआ फट, the balloon burst and started falling down, down and everything started looking bigger and bigger and bigger फिर क्या हुआ कि फट करके balloon तो फूट गया फिर balloon है वो नीचे की तरफ आता गया, आता गया और सभी चीजे थी वो बड़ी दिखने लगी, right? धब, गपू fell on the railway track और फिर धब करके गपू है वो railway track पर पड़ गया he ran to save himself from the Creole Monty, who ran after गपू and the other rats on the railway track फिर क्या किया कि गपू ने दोड़ना शुरू कर दिया, कि जहाँ पर जो Creole Monty, जो Kate था वो उसे पकड़ना लई इसलिए, right? और जो other rats थे, वो भी जो railway track पर थे, वहाँ पर से दोड़ने लगे when गपू saw the railway track from above, it looked like this जब गपू ने उपर से railway track को देखा था, तो वो कुछ इस तरह दिख रहा था right? दिखो यहाँ पर, यह Monty है Kate और यहाँ पर यह railway track दिख रहा है but when he fell on the track, the railway line looked like this पर जब भी वो railway track पर आया, तो कुछ इस तरह से दिख रहा था देखो यहाँ पर में picture दिख रहा है, यह railway track है यहाँ पर गपू है, और यहाँ पर Monty Kate है Oh, things look so different when you look at them from the top and from the side हमें जो यह सभी चीज़े होती है, वो बहुत सी different दिखती है कि जब आप side से देखते हो, या तो उपर से देखते हो तो उससे देखने का नजरिया हमें जबी हम बदलते हैं तो हमें चीज़े भी different तरीके से दिखती है Then, look at these pictures and discuss why things look wide and big at this end but narrow and small at the other end आप लोगों को यहाँ पर जब pictures देगए हैं उससे देखना है और फिर discuss करना है कि जब हम उससे नज़दिक से देखें तो हमें picture है वो wide और big लगती है और फिर जो हम दूर देखे तो वो बहुत ही narrow और small दिखती है, वो कैसा होता है देखो यहाँ पर हमें railway track दिया गया है और यहाँ पर candle से, यहाँ पर उसकी line से तो हम पीछे दिखते हैं तो उसे हम बहुत ही छोटी दिखती है और हमें narrow भी दिखती है या railway track में भी ऐसा ही है तो उसका answer के आएगा कि The side which is nearer to us looks wider and the side which is farther from us looks narrow and smaller जो भी side हमारे नज़दिक होती है वो हमें wide दिखती है और जो भी side हमारे से दूर होती है तो वो हमें narrow and small दिखती है Then match two views of the same pose आप लोगों को यहाँ पर हमें views दे गए है उसमें same pose है ऐसा आप लोगों को उसे mark करना है तो उसमें क्या दिया है देखो This is a top view of a girl in a yoga pose यहाँ पर जो girl yoga कर रहे है उसका top view दिया गया है Only one of the photos below is the correct match of the same yoga pose यहाँ पर हमें नीचे pictures दिये गए है उसमें से कोई एक ही ऐसा pose है कि जो इसका side का view है Mark it और उससे आप लोगों को mark करना है तो उसमें कुन सा आएगा देखो यहाँ पर यह बाला है उसमें से यहाँ इसमें से कुन सा pose आएगा Pose number a देखो यहाँ पर यह girl का right hand है वो पीछे गया है और यहाँ पर भी हमें ऐसा दिख रहा है तो picture number a है वो उसका right position है Then next one page पर हमें क्या दिया गया है देखो These are two different views of the same bows हमें यहाँ पर two pictures दिये गए उसमें different views है of same bows same bows है उसके हमें different views दिये गए है right यह number one का photo है और यह photo number two है In which photo are the bowels upside down यह photos में से कौन सी ऐसी photo है कि इसमें bowels की उपर की side है वो नीचे की side दी गई है तो उसमें answer हैगा photo number two क्योंकि यहाँ पर तो bowels है वो उपर की side है उसकी उपर की side है वो उपर ही है और यहाँ पर जो bowels है उपर की side है वो नीचे है मजले की bowels से वो सभी उल्टे है और यहाँ पर आपको photo number three दिया गया है look at the side view in photo number three to find the answer आप लोग चाहे तो photo number three को देख सकते हो कि हमें answer कैसे देना है राइट यह आपको help कर सकता है then draw lines to match the side view with the top view of a pipe and funnel यह पर हमें pipes and funnels दी गए है उसमें आपको side view को to top view के साथ match करना है तो हमें pipe है वो यहाँ पर दिख रहा है तो इससे हम यह pipe के साथ join करेंगे और funnel है और यह भी funnel है तो इससे हम इसके साथ join करेंगे तो यह हमने कर दिया then next one is try to draw pictures of a shoe from the side, top, front, etc आपको क्या करना है आपके shoes है उसके side का view, top का view and front का view है वो आप लोगों को यहाँ पर draw करना है आप लोगों को छेसा भी आए वेसा आप लोग draw कर सकते हो then next one topic is the park behind Gappu's house गपु के house के पीछे का park Do you remember the park behind Gappu's house? हमने आगे बात की थी वो आप लोगों को याद है कि गपु के house के पीछे एक park है Here is a bigger picture of that park यहाँ पर हमें एक bigger picture दिया गया है park का Look at it carefully and answer the questions उससे आप लोगों को carefully देखना है और जो नीचे questions दिये गए उसके answer देने है देखो यहाँ पर आप लोगों को एक बड़ा सा park दिया गया है राइट उसमें A, B, C, D ऐसे कुछ names दिये गए है और फिर कुछ नीचे questions दिये गए है तो वो चलो देखते है Mark the gate nearest to the sweet shop Sweet shop के नस्दीग कौन सा gate है तो उसमें answer आएगा A तो आप लोगों को A पर mark करना है Then next one is which gate is nearest to Gappu's house Gappu के house के नस्दीग का gate number कौन सा है Gate number C Then if you enter from gate B, the green bench will be to your कौन से साइट में आएगी आप लोग gate B की साइट से एंटर करोगे तो green bench है आप लोगों की साइट आएगी Left side में right तो आप लोगों को left पर mark करना है Then when सुहा सिनी entered the park The flower bed was to her right Which gate did she enter from? सुहा सिनी जब पार्क में एंटर करेगी तो जो flower bed है वो उसके right में होगा तो वो कौन से gate से एंटर करेगी? तो answer आएगा gate number D Then next one is Which of these is nearest to you if you enter from gate number C? अगर आप लोग gate number C से एंटर करोगे तो आप लोगों के नस्दी क्या होगा? बास्केट बोल कोट, flower bed, green bench या तो सी सो तो answer आएगा सी सो तो आप लोगों को यहाँ पर मायद करते ना है Then next one is Ismael's home Ismael का घर On the phone Ismael told Srijata the route to his house from her house Phone पर Ismael है वो Srijata को क्या बोल रहा था कि उसके घर से Srijata का house के इस तरह से है The route map is shown here और वहाँ पर हमें यहाँ पर यह picture किसका दिया गया है जो route है उसका map यहाँ पर दिया गया है तो वो चलो देखते हैं हम देखो यहाँ पर यह yellow color का है वो Ismael का house है फिर यहाँ पर यह सभी हमें streets दिखाए दे रही है then यहाँ पर green color का park है यहाँ पर bridge है then यहाँ पर से इस तरह आएंगे तो milk booth है then यहाँ पर इस सेड़ आएंगे तो यह pink वाला है वो Srijata का house है तो इस तरह से हमें कुछ उसका map दिया गया है this is what Ismael told Srijata Ismael ने Srijata को क्या बोला वो यहाँ पर है बेखो from your house reach the milk booth and then take a left turn तुम्हारे गर से milk booth पर जाओ और फिर left turn लो from the second crossing take a right turn and go over the bridge और फिर second crossing लेकर तुम right turn हो जाओ और फिर आप लोग को bridge पर जाना है then bridge से go straight and then take the first right turn फिर क्या करना है कि bridge से straight जाना है और फिर first right turn लेना है after about 100 meters you will see a big park फिर 100 meters के बाद तुम्हें big park है वो दिखेगा when you cross the park you will come to a side land और फिर park को cross करेगे तो side की लेन दिखेगी my house is the first house in that land और मेरा घर है वो उस वाली लेन में first वाला ही है तेन कुछ questions दिए गए है क्या है देखो did Ismael go wrong somewhere क्या Ismael है वो कहीं पर wrong चाहरा था can you correct ही आप लोग उसे correct कर सकते हो कैसे करो के correct आप लोग देखो Ismael went wrong क्योंकि after crossing the bridge he should have told Shri Jata to take the first left turn instead of the first right turn क्योंकि Ismael ने bridge के बाद Shri Jata को क्या बोला था आज चाहेगी right तो यहां पर Ismael था वो wrong था so where Shri Jata will reach if she takes the route he told her अगर Ismael ने यह वाला route Shri Jata को बोला है तो वो कहां पर जाएगी वो आपको बोलना है Shri Jata will reach in the opposite direction of Ismael's house जो Ismael ने बोला उस तरसे Shri Jata चाहती तो वो Ismael के house की opposite side में जाती right then write the directions for going from Ismael's house to Shri Jata's house और फिर आप लोगो को direction लिखती है किस की? Ismael के house से Shri Jata के house की right तो यह आप लोग कर सकोगे ना आप लोगो को जैसे भी आए जितना भी आए वो आप लोगो को करने की try करनी है then next one topic is Ghibli and the big box do you remember Ghibli the ant in the math magic book 3? अप लोगो को याद है कि book number 3 में Ghibli है वो एक ant थी right जो math की book में थी देखो यहाँ पर number 4 दिखाया गया है और यहाँ पर यह क्या है? Ghibli है well one day Ghibli saw a big box on her way एक दिन Ghibli ने क्या देखा कि बहुत बड़ा big box था और वो उसके राश्ते में था it looked like this देखो यहाँ पर हमें दिख रहा है चो यह number है और यह बड़ा वाला box है Ghibli moved across and turned left फिर क्या क्या वो वहाँ से left turn हो गई now she could see the other face of the big box फिर उसने जो big box था उसका other जो face था वो देखा चो यहाँ पर हमें number five दिया गया है राइट देखो यहाँ पर यह four है और यह five है then Ghibli was confused तो Ghibli confused हो गई what was this box यह box किस का था she climbed on a cup and tried to see from there फिर क्या किया उसने वो cup के उपर चड़ गई और फिर उपर से देखने की try की the box looked like this और फिर box है वो कुछ इस तरह से दिख रहा था देखो यहाँ पर हमें दिख रहा है four five and यहाँ पर one can you guess what that box like thing was वो किस के चैसा दिख रहा है प्लोग guess कर सकते हो yes dice की जीस से हम लूडो खेलते हैं the numbers on the opposite faces of this box add up to seven यह वाले जो box था उसमें number seven तक दिये गए थे which number was on the opposite side of five five की opposite में कौन सा number होगा number two then in the picture which number will be at the bottom और यहाँ पर जो picture दिया गया उसमें bottom मतलब की नीचे की side कौन सा number होगा number six then which number will Ghibli see if she again turns left from five और फिर again वो number five से left टन लेगी तो उसे कौन सा number दिखेगा number one then what will this box look like if you opened it up फिर आप लोग इस वाले box को open करोगे तो वो कैसे दिखेगा mark the correct picture यहाँ पर कुछ pictures दे गए उसमें से आपको mark करना की कैसे दिखेगा उसमें answer आएगा number a right देखो यहाँ पर हमें जो different numbers दे गए है क्योंकि यह number six था उसके bottom में था यहाँ पर कहीं पर bottom में number six नहीं है right तो यह यह वाला है वो right answer है तो यहाँ पर आप लोगों को mark कर देना है then try it out draw a shape like this on a thick paper फिर आपको यह वाला जो shape है वो thick paper पर draw करना है cut it out and color the different faces in different colors पर फिर उसके जो भी faces है उसमें different colors आपको करने है can you use this box to play a game और फिर आप लोग यह वाले box को game खिलने में use कर सकते हो yes आप लोग ठीक तरसे बनाओंगे तो आप लोग यह वाले box का भी game में use कर सकते हो तो यहाँ पर हमारा chapter number five है वो complete होता है तो यह वाला chapter आप लोगों को workbook में भी complete कर लेना है कि लोग यहाँ झाइ दोग्ड़ों के लोगे लोगग लोगों कर सकतव टह लोगे